Hello friends, जैसा कि आप लोग को पता है कि Nimcet में टोटल 40 क्वेश्चन reasoning सेक्शन से पूछे जाते हैं, तो उन्हीं 40 क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर रहे थे। तो हम लोगों ने 30 क्वेश्चन तक डिस्कस कर लिया था, अभी भी 10 क्वेश्चंस बचे हुए हैं, तो उन्हीं 10 क्वेश्चंस को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 81 है, find out the wrong number in the following number series. एक सीरीज दी हुई है, इसमें से हमें बताना कौन सा रॉन्ग है। ठीक है, सीरीज क्या लिखा हुआ है, 56, 58, 62, 70, 84, 118 और 182। हमें बताना इनमें से कौन सा रॉन्ग है। तो ध्यान से देखें, ये 56 से 52, 58 हुआ है, तो यानी 2 ऐड किया होगा। इसमें क्या ऐड किया है, 4, इसमें 8, तो ये पैटर्न मिल गया है। 2 ऐड किया है, 4 ऐड किया है, 8 ऐड किया है, तो मतलब इसमें 2, इसमें 4 ऐड किया तो हम 2 स्क्वायर लिख सकते हैं। इसमें 8 ऐड किया है तो 2 के पावर 3 लिख सकते हैं, है ना। तो यानी यहाँ 2 के पावर 1 है। तो एक पैटर्न मिल गया हमें। तो नेक्स्ट वाले में क्या ऐड होना चाहिए, 2 to the power 4 add होना चाहिए। इसमें 5 और इसमें 2 टू the power 6। हम लोग देखते हैं, यहाँ तक तो ठीक था। इसमें ऐड करते हैं 2 टू the power 4, ये मतलब 16, 16 जब ऐड करेंगे तो होगा 86, लेकिन इसने लिखा है 84, तो मतलब करेक्ट होना चाहिए था 86, तो रॉन्ग हमारा यही मिल गया है। आगे अब ऐड करेंगे 86 में तो ये आ जाएगा, इसमें फिर इसको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा, तो मतलब रॉन्ग कौन सा है, 84 हमारा रॉन्ग है। तो ऑप्शन मैच करा रहे हम अगर, तो option number C is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है find out the missing number. हमें मिसिंग नंबर बताना है इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पे। ठीक है, पहले वाले ट्रायंगल को अगर नोटिस करें हम लोग, ये 1 2 3 लिखा है और 4 9 1। 4 देखने से क्या लगता है, ये 2 का स्क्वायर है, ये 3 का स्क्वायर है, और 2 का स्क्वायर है तो ये 2 यहाँ लिखा है, ये 3 का स्क्वायर तो 3 यहाँ लिखा है। ये जो पहला वाला 1 है इसका भी स्क्वायर यहाँ ही लिखा है। ठीक है, तो हम लोगों ने एक पैटर्न नोटिस किया कि पहला जो डिजिट है उसका स्क्वायर नीचे है, दूसरे वाले का साइड में और तीसरे वाले का स्क्वायर उसके साइड में। तो ठीक कॉन्सेप्ट यही हम लोग यहाँ लगाएंगे। पहला वाले डिजिट का स्क्वायर नीचे है, 2 का स्क्वायर 4, 3 का स्क्वायर 9, तो फिर ये 2 का स्क्वायर 4 होगा, तो यहाँ क्या आएगा, 4 होगा। तो option number C is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है, 83। In an examination 78% of the total student who appeared were successful. मतलब जितने भी स्टूडेंट थे टोटल 78% सक्सेसफुल थे। तो हम लिख लेते हैं कितने सक्सेस थे, सक्सेस वाले 78% सक्सेस थे। तो फेलियर कितने रहे होंगे, टोटल तो 100 होते हैं, तो 100 में से यदि हम 78 घटा दें तो हमें पता चल जाएगा कितने लोग फेल थे। तो आएगा 22% क्या थे, फेल थे।
आगे लिखा है if the total number of failures was 176, इसने फेलियर वाला नंबर बता दिया है कि कितने फेल थे, 176 फेल थे। हमने निकाला कितने फेल हैं, 22% फेल है, तो हमने परसेंटेज में निकाला है और इसने एक नंबर भी दिया है कि 176। तो कहने का मतलब है 22% किसके इक्वल होगा, 176 के। ये भी फेलियर, ये भी फेलियर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है 34% गॉट फर्स्ट क्लास, 34% क्या फर्स्ट क्लास पास हुए हैं। Then how many student got first class, कितने बच्चे फर्स्ट क्लास पास हुए हैं। ये तो पता है परसेंट में, लेकिन हमें नंबर में बताने हैं। तो ठीक है, मतलब 34% की वैल्यू बतानी है हमें। ठीक है, तो यहाँ से हमने कैलकुलेट किया कि यार 22% 176 के इक्वल है, तो 1% कितने के इक्वल होगा, 176/22, है ना। और इसको यदि सॉल्व करें तो 11 के टेबल से अगर काटें तो 2 बार में 1 और कितना बचा 6, तो 16, 2 से काट दे 8, मतलब ये 8 आ गया। 1% की वैल्यू 8 है। तो हमसे पूछा है 34% की वैल्यू, फर्स्ट क्लास वाले पूछे थे, तो यार हम लोग निकाल लेते हैं। 34% की वैल्यू होगी 8 × 34, मतलब 272 स्टूडेंट फर्स्ट क्लास से पास हुए हैं। तो option number A is the right answer. Question number 84 क्या है, which number should come in the place of the question mark in the following chart. इस चार्ट में जो क्वेश्चन मार्क बना है यहाँ पे क्या आएगा वही हमें बताना है। तो ध्यान से देखें, 1 2 3 लिखा है, इससे कोई क्लू नहीं निकल पा रहा। दूसरे वाले कॉलम को देखते हैं, 7 14 105। 105 देखने से लगता है 15 का टेबल याद आता होगा, है ना। तो 105 जो है वो 15 के टेबल में आता है, तो 15 इसमें तो कोई है नहीं। और कितनी बार में आता है, 7 बार में वो लिखा है। तो इससे आइडिया मिल रहा है कि 15 के टेबल 7 बार पढ़ेंगे तो 105 आएगा। लेकिन ये 15 न लिखकर यहाँ क्या लिखा है, 14। तो कहने का मतलब है 7 में यदि 105 को डिवाइड करेंगे तो 15 आएगा। तो 15 में हमें 1 क्या करना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है, तो 14 आ गया है। सेम कॉन्सेप्ट इसमें लगाते हैं। अब 1 में जब 3 का डिवाइड करेंगे तो 3 आएगा, तो यहाँ 3 न लिखकर 2 लिखा है, 1 सब्ट्रैक्ट करके। ठीक वैसे ही 9 का 117 में हम लोग डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, 13 आएगा, क्योंकि 13 के टेबल में 117 आता है तो 13 आएगा। तो यहाँ 13 नहीं लिखेंगे, 1 सब्ट्रैक्ट करके लिखेंगे, तो क्या आएगा, 12। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा, option number D is the right answer. Question number 85, find the missing number. यहाँ पर जो मिसिंग नंबर है यहाँ पे हमें ढूंढना है, क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। तो ध्यान से देखें, 96/64 लिखा है, तो इसको सॉल्व कर लें, अगर रेशियो निकाल लें 96/64 तो क्या आएगा, 16 के टेबल से काटेंगे तो ये 6 बार में और ये 4 बार में और काट दें तो क्या आ गया, 3/2 आ गया, है ना। तो आगे देखते हैं अब दूसरा वाला 48/32, इसको करें, 8 के टेबल से काट दें, फिर 2 से, तो ये भी 3/2 आ रहा है। मतलब एक पैटर्न मिल गया कि इन्हीं दोनों को सॉल्व करेंगे तो ये रेशियो बन रहा है, तो यहाँ भी यही बनना चाहिए, है ना। तो हमें दिया है पहला नंबर 24 और नीचे क्या आएगा ये हमें बताना है, तो हम ऑप्शन की हेल्प लेंगे। पहला ऑप्शन है 21, 21 रखते हैं और इसे सॉल्व करते हैं। तो क्या अगर 3 से काटें तो ये से 8/7 आ गया। क्या इससे मैच किया 3/2 से? नहीं, तो मतलब 21 नहीं रहा होगा। ठीक है, अब आगे आते हैं, ऑप्शन नंबर बी पे आते हैं, 16। अगर 16 सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, 24/16। तो इसको काट दें अगर 8 से ही, तो ये आ गया 3/2। तो कहने का मतलब है क्वेश्चन मार्क की जगह 16 नंबर रहा होगा। तो option number B is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है how many minimum numbers of colours will be required to paint all the side of cube without the adjacent side having the same colour. कहने का मतलब है कि एक क्यूब है और उनके क्यूब में कितने साइड होते हैं, 6। तो वो जो 6 साइड हैं उनको कलर करना है, लेकिन पास वाले एडजेसेंट, पास वाले साइड सेम कलर के नहीं होने चाहिए। तो क्या करेंगे, अगर इसे आप एक क्यूब समझिए, ठीक है, तो 6 सरफेसेस हैं, 1 2 3 4 5 और एक नीचे वाला। तो क्या करना है, हमें कलर करना है। तो अगर हम इसको रेड से कलर कर दें तो ये इसका एडजेसेंट साइड है, ये भी एडजेसेंट है, ये भी एडजेसेंट, ये भी एडजेसेंट। तो मतलब यहाँ पे अब रेड नहीं कर सकते क्योंकि सेम कलर हो जाएगा। तो रेड कहाँ करेंगे, एकदम नीचे। तो हमने एक कलर यूज कर लिया और दो सरफेस कलर हो गए। अब अगर हम यहाँ क्या कर सकते हैं, यहाँ तो कुछ दूसरा कर लें, ब्लू कर लेते हैं। ठीक है, हमने ब्लू कलर किया तो ये ब्लू है, तो इसका एडजेसेंट साइड कहाँ होगा, इसके नीचे वाला होगा, इसके अगल बगल वाले होंगे, है ना। तो मतलब ठीक इसका अपोजिट यहाँ करेंगे अब, कि ताकि दो कलर सेम ना हो एडजेसेंट में। यहाँ भी ब्लू, यहाँ ब्लू, यहाँ ब्लू, तो 4 सरफेस रंग दिए हम लोग, कलर कर दिए। और कलर कितना इस्तेमाल किया, 2। तो अभी 2 सरफेस बचे, एक ये वाला और एक इधर वाला, तो इसको भी किसी कलर से कर देंगे, येलो ही कर लेते हैं। ठीक है, तो पूरा कलर हो गया सरफेस। और हमने कितने कलर यूज किए हैं, रेड, ब्लू, येलो, मतलब 3 कलर यूज किए हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, option number A is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है if a man walks at the rate of 4 km per hour he misses a train by only 6 minute.
अगर वह आदमी 4 किमी पर आवर से चल रहा है तो 6 मिनट देर से पहुंचता है, मतलब उसका ट्रेन मिस हो जाता है 6 मिनट से। However if he walks at the rate of 5 km per hour, मतलब अपने स्पीड बढ़ा लिया, तो क्या होगा, वो 6 minute before the arrival of train, मतलब 6 मिनट पहले ही पहुंच जाता है ट्रेन के पहुंचने से पहले। तो पूछ रहा है the distance covered by him to reach the station, हमें डिस्टेंस बताना है स्टेशन तक जाने में। तो कैसे करेंगे, क्या लिखा है पहले कि 4 किमी पर आवर से वो चल रहा था तो 6 मिनट उसको लेट हो गया। तो अब मान लेते हैं कोई टाइमिंग फिक्स कर लेते हैं, मान लेते हैं 10 बजे की ट्रेन थी, मान लेते हैं कि 10 बजे की ट्रेन थी। तो पहले केस में क्या था कि अगर वह 4 किमी पर आवर से जा रहा था तो 6 मिनट देर से पहुंचा, तभी तो ट्रेन मिस हो गई। मतलब कितने टाइम पे पहुंचा होगा, 10:06 पे पहुंचा होगा। और दूसरी बार में क्या हुआ कि अपनी स्पीड बढ़ा लिया, मतलब 5 किमी पर आवर से चला, तो क्या हुआ, 6 मिनट पहले ही पहुंच गया। पहुंचना 10 बजे था, 10 बजे ट्रेन आती थी, तो 6 मिनट पहले पहुंच गया, मतलब कितने बजे, 9:54 पर ही पहुंच गया होगा, ठीक है ना। तो अगर आप ध्यान से देखें कितना टाइम डिफरेंस है, 9:54 और 10:06, तो 6 और 6 12 मिनट का टाइम डिफरेंस है, है ना। तो इसको कैसे लिखेंगे, पहला टाइम मान लेते हैं T1, दूसरा टाइम T2, और डिफरेंस का साइन होता है, ये माइनस नहीं, ये डिफरेंस है, ठीक है ना। कहने का मतलब है हमें पता नहीं है कौन टाइम बड़ा है इसमें से, तो आंसर हमेशा पॉजिटिव आना चाहिए। तो टाइम डिफरेंस कितना है, 12, तो 12 मिनट लिख दिया, ठीक है। अब टाइम का क्या फॉर्मूला होता है, time equal to distance upon speed लिख दिया। स्पीड इसकी डिफरेंट है, एक बार S1 मान लेते हैं और दूसरी डिस्टेंस तो सेम होगी उसको स्टेशन तक पहुंचने में जो लग रहा है, तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है ना। T1 की जगह T2 की जगह, D1 D2 नहीं करेंगे, डिस्टेंस सेम है, is equal to 12 minute. हमें D निकालना ही है, ठीक है। तो स्पीड हमें पता है, तो D common ले लें अगर, तो 1 अपॉन S1, speed पहला क्या था 4, तो 4 लिख दिया, माइनस 1 अपॉन S2, दूसरा स्पीड क्या है 5, is equal to 12 minute है। तो इसको हम लोग आवर में चेंज कर लेते हैं क्योंकि ये सब भी किमी पर आवर में है, है ना। तो 16 से डिवाइड कर देंगे 60 से, तो ये आवर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसको अगर सॉल्व करें, एलसीएम ले लें तो 20 आएगा, 5 माइनस 4, इसको अगर अच्छे से लिख दें तो 1/5, और ये कैंसिल हो जाएगा 4 टाइम्स, 5 में से 4 गया 1, तो 1 इंटू डी डी, 4 इधर भेज दें, तो डी की वैल्यू आ गई 4 किलोमीटर। डिस्टेंस हमें यही निकालना था, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, option number A is the right answer, 4 kilometre, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं 88, कह रहा है if the numerator of a fraction Increased by 25% and denominator decreased by 20%। तो मतलब एक फ्रैक्शन रहा होगा, उसका न्यूमरेटर है और डिनोमिनेटर है। तो मान लेते हैं पहले फ्रैक्शन, फ्रैक्शन कैसा है, मान लेते हैं फ्रैक्शन है x upon Y, ठीक है। Let fraction x upon y be x upon y, ये हमारा फ्रैक्शन है। इसमें इन्होंने बोला है कि 25% हमने इंक्रीज कर दिया है, तो ठीक है कर लेते हैं। तो x में क्या हुआ है, 25% इंक्रीज हो गया है x का, ठीक है, अपॉन, अब y में इन्होंने क्या किया, डिनोमिनेटर में 20% डिक्रीज किया है, तो y में से हमें घटाना पड़ेगा कितना परसेंट, 20%, तो 20% ऑफ y ये घटा देंगे, तो नया वाला फ्रैक्शन क्या बन जाएगा, the new value is 5/4, तो हम 5/4 लिख देते हैं, ठीक है। बस इसी को सॉल्व करना है। तो x plus 25% मतलब क्या, 25/100 करेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो 1/4 x आएगा, तो x multiply हो जाएगा, अपॉन y minus 20 by जब 100 करेंगे तो 5 बार में कैंसिल, तो मतलब 1/5, मतलब y upon 5 is equal to 5/4 हमारा चल रहा है, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, 4x ये 5x by 4 into, जब इसको उल्टा करेंगे तो 5 अपॉन 5 1 जब 5 में से 1 गया 4 y is equal to 5/4। और हमसे पूछा क्या था, what is the original value, मतलब जो हमने शुरू में लेट किया था x upon Y, इसी की वैल्यू पूछ रहा है। तो आप ध्यान से देखो, ये 5 ये 5 कैंसिल, ये 4 4 कैंसिल, तो x upon Y दिख रहा है, तो मैं लिख दिया x upon y is equal to, ये 4 नीचे है तो इधर ऊपर, ये 5 नीचे, तो इसी की वैल्यू निकालनी थी, तो क्या आंसर आया 4/5। तो ऑप्शन नंबर हमारा सही होगा बी, 4/5, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, पजल का है 89, एक और क्वेश्चन है इसी में। कंडीशन क्या दिया हुआ है, 5 friends Amar, Kapil, Sarvesh, Rohan and Nagesh put on 5 shirts of different colours. 5 friend है और 5 कलर्स दिया हुआ है जो उनके शर्ट्स के हैं, red, yellow, blue, white and green. While they were going to attend a party, जब पार्टी में जाते थे तो यही सब कलर के शर्ट पहनते थे। These colours are not in order, मतलब ये ऑर्डर में नहीं है, ऐसा नहीं कि यार अमर रेड पहनता है, कपिल येलो पहनता है, मतलब ये ऑर्डर में नहीं है। अगला पढ़ते हैं, they have different hobbies as reading, playing, outing, singing, writing. इन सब की हॉबी है पांचों फ्रेंड की, ठीक है। मतलब हमें क्या क्या वेरिएबल दिखा कि यार 5 फ्रेंड हैं, 5 कलर हैं और 5 सबकी हॉबी है, तो हम इसको बना लेते हैं चार्ट में, ठीक है। कैसे बनाएंगे, लिखेंगे फ्रेंड्स दूसरा कॉलम क्या बनाएंगे, उनका कलर शर्ट का, और तीसरा उनकी हॉबीज, क्या क्या है उनकी हॉबीज। ठीक है, तो कितने फ्रेंड्स है, 5, सबका नाम लिख देते हैं, अमर, कपिल, सर्वेश और रोहन, नागेश। ठीक है, ये 5 फ्रेंड्स हैं। अब ठीक है, अब सबको आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है। Kapil who likes singing, Kapil जो है सिंगिंग करता है, सिंगिंग पसंद है। तो कपिल कहाँ है, कपिल ये है, इसको सिंगिंग पसंद है तो सिंगिंग यहाँ लिख देते हैं, सिंगिंग। ठीक है, ये कपिल वाला हो गया। आगे पढ़ते हैं, Kapil does not wear yellow shirt, मतलब कपिल येलो शर्ट नहीं पहनेगा, तो यहाँ येलो नहीं लिखेंगे, लिखकर काट देंगे कि येलो ये पहनेगा ही नहीं। आगे Sarvesh wears red shirt, Sarvesh जो है लाल कलर का शर्ट पहनता है, मतलब सर्वेश कलर वाले में लिख देंगे रेड। आगे पढ़ते हैं, and he does not like reading और राइटिंग, मतलब इसे रीडिंग पसंद नहीं है और ना ही राइटिंग पसंद है, ये लिखकर काट देंगे। आगे पढ़ते हैं, नागेश लाइक्स प्लेइंग, तो ये नागेश है, इसे प्लेइंग पसंद है, खेल, तो हमने लिख दिया प्लेइंग। ठीक है, आगे Nagesh likes playing and he does not wear blue और येलो शर्ट, उसे प्लेइंग पसंद है और वह ब्लू और येलो शर्ट पहनता है, नहीं पहनता है, तो यहाँ पे लिख देंगे ब्लू कट और येलो भी कट, ये सब कलर के शर्ट नहीं पहनता है। फिर लिखा है अमर लाइक्स राइटिंग, अमर को क्या पसंद है, राइटिंग करना पसंद है, अमर ये है तो इसको राइटिंग करना पसंद है, तो हमने लिख दिया राइटिंग। और कह रहा है and Rohan does not wear yellow और ग्रीन, रोहन जो है येलो और ग्रीन नहीं पहनेगा, रोहन येलो नहीं पहनेगा और ग्रीन भी नहीं पहनेगा। ठीक है, अच्छा आप कंक्लूजन निकालते हैं क्या होगा। 5 हॉबीज थी, राइटिंग, सिंगिंग, प्लेइंग, रीडिंग और एक था आउटिंग। ठीक है ना, तो राइटिंग तो फिक्स हो गया, सिंगिंग भी फिक्स हो गया, प्लेइंग भी फिक्स हो गया। ये रीड तो करेगा नहीं सर्वेश, तो क्या करेगा, एक ही प्रोफेशन एक ही हॉबी बचा है आउटिंग का, तो क्या करेगा, आउटिंग, ये हॉबीज में दिया हुआ था, तो हमें पता चल गया सर्वेश आउटिंग करेगा। तो 4 हॉबीज हो गई, तो क्या एक और हॉबीज बची है, कौन सा, रीडिंग वाला, तो ये रीडिंग करेंगे। ठीक है, तो हमने सबकी हॉबीज पता लगा लिया। अब हमें पता लगाना कलर्स क्या होगा। यहाँ पे ध्यान से देखें तो येलो ये नहीं पहनते, कपिल नहीं पहनते, येलो रोहन भी नहीं पहनता, येलो नागेश भी नहीं पहनता, और सर्वेश तो रेड पहनता है, तो बचा कौन, अमर, तो ये येलो पहनेगा।
ठीक है, और क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं हम लोग? और बस अब निकल नहीं पाएगा क्योंकि और डाटा दिया होता तो हम नहीं बता पाते कि कपिल क्या पहनेगा, रोहन और नागेश क्या पहनेगा। ठीक है, तो हम लोग अब क्वेश्चंस पे आते हैं। पूछा है what is the colour of Kapil shirt, Kapil के शर्ट का कलर क्या है? तो हम लोग बोलेंगे insufficient data to answer, data और पता होता तभी हम लोग बता पाते। ठीक है, तो option number D is the right answer. 90 question है, last question, who likes writing, क्या राइटिंग किसे पसंद था? तो यहाँ भी लिखा था अमर लाइक्स राइटिंग, है ना, तो यहाँ से साफ साफ दिख रहा है कि अमर को पसंद था, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। जो हमने ड्रॉ किया था यहाँ से भी दिख रहा है कि अमर को राइटिंग पसंद था, तो कहने का मतलब है Amar, option number B is the right answer. तो हम लोगों ने टोटल 40 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, मतलब Nimcet 2020 का reasoning वाला सेक्शन कंप्लीट हो गया है। ठीक है, अगर आपको 2019 का भी सोल्यूशन चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, अगर आपको वीडियो समझ में आया हो, पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। ठीक है, तब तक के लिए thank you.